नमस्कार मैं सुशील पाल और NB TV इंडिया के खास कारेकरम कौन बनेगा मुख्यमंतरी में आपका बहुत बहुत स्वागत है आपने देखा होगा कि जब जब राजनेताओं के ओपर कोई मुसीवत आती है तब तब वो जोतिश विद्या की और जाते हैं तब तब अपना भविष्य जानने के लिए वो किसी ना किसी पंडित के या किसी जोतिश चार्य के पास में जरूर जाते हैं चाहें वो नरेंदर मोदी हो इसमर्थी रानी हो राजनात सिंग हो वसुम्रा राजे हो अशो घेलो तो सचिंग पालेट हो यह तमाम वो राजनेता हैं जो जब जब उनके उपर कोई मुसीबत आती है तो जाते हैं और ऐसी ही मुसीबत इस समय प्रदेश के तमाम राजनेताओं के उपर है वो मुसीबत क्या है? 11 दिसंबर को नतीज आने वाले हैं जिसमें फैसला होगा कि राजिस्थान का मुक्यमंतरी कौन बनेगा और राजिस्थान में कौन सी पाटी सत्ता में आ रही है इसलिए हम भी ये कोशिश कर रहे हाला कि हम बिलकुल भी विश्वास नहीं करते लेकिन जैसा कि तमाम राजनेता विश्वास करते हैं और जो हमारे दर्शक हैं वो भी जोतिश के उपर कहीं न कहीं बहुत गहरा विश्वास रखते हैं इसलिए आज मेरे साथी आनन्चर्मा है जो आपको ये बताएंगे कि अजमेर के अंदर जो पूरी की पूरी आठो विदान सवाएं हैं वहां से कौन जीट के आ रहा है जोतिश के मुताबिक और राजिस्थान के अंदर किस के सर पर तास सजेगा यानि कि कौन बनेगा प्रदेश का मुख्य मंत्री बताएं हम आपको बताने वाले हैं शरुआ हम करते हैं प्रदेश के अंदर स्तती के रहने वाले है अनल जी बहुत अस्षी स्वागत merlin सबसे पहले तो हमारे दर्शु को यह बताइए कि राजिस्थान के अंदर इस बात किसकी सबता बंती कि आपको नजर आ रही है राजस्ताँ में इस बार सफता में यहाई है और कांग्रेस पीर्टी में भी हम अगर बात करें तो कॉंगर्स काटी को ज्यादा से ज्यादा 107 आ 2108 सीठे मिलेंगी उनको फिर भी बार से मधीक लेहना पड़ेगा और उसके बाद ही वो सरकार बना पाएंगे 107 से 110 सीट है मानने कि कॉंग्रेस पार्टी नहीं आएगी नहीं लेकिन कई एक्जीट पोल ऐसे भी आये जिसमें यह कहा गया है कि बराबर दोनों पार्टी की टक्कर रही है यानि किसी नाइटी फैट दिखाया किसी नाइटी एट दिखाय क्या जो थर्ड फ्रंट था उसके साथ कुछ समझोता होगा गड़बंदन होगा या इस पश्ट बहुम्मत से कॉंग्रेस सरकार बना लेगी इस पश्ट बहुम्मत तो दोनों को मिलता नहीं दिख रहा बीजेपी और कॉंग्रेस को जोतिशे गड़ना से और रही इनको थर अतियनता पाटी की सरकार बनती है मान लीजिए तो फेर मुख्य मनती क्या वस्नुराजी रही या उसमें बद्ला होगा क्योंकि कही न कहीं प्रदेश में सबसे बड़ी बाती है कि अभी ब्रस्पति अतिचारी चले है ब्रस्पति सामाजिक व्यवस्ता और सामाजिक कारक क है राजनितिक व्यवस्ता में ग्यान के कारक है तो वो भी अतिचारी है मतलब कि एक बहुत गुसे में होता है बोस इस ऑल्वेज राइट होता है कि मैं तो यह करूंगा ही करूंगा मुझे कोई रोक ले तो अभी उस हिसाब से तो मुझे नहीं लगता कि मुझे नहीं लग कर लिया एग आदमी के जीवन में साढ़े साथी तीन बार आती है अधिकतम तीन बार कई जनने दो भार देख पाते हैं तो और आधिकतम तीन बार आती है तो इनकी तीसरी टाइम का टेंटेनी ऐर खतम हो गया तो अब इनकी जो सेटन और जो वीनस से जो राजयोग बन रहा था वो खतम होने पर है तो दुबारा तो मिलना ही मुश्मिल है अगर कॉंग्रेस पार्टी की सरकार प्रदेश में आती है तो पर मुख्यमंत्री कौन होगा क्योंकि अश्व गैलोथ भी है रामेश से दूसरे हाउस में कोचर कर रहा है तो इस इसाब से यह है कि किसी युवा के हाथ में वेवस्ता जाएगी रामिश्वर जी डूडी और आप बात करें कि अशोग गैलोथ यह दोनों अपनी एक पून प्रोड अवस्ता में हैं तो शायद मुझे नहीं लगता है कि इनके हा आतुम ही जाएगी पाक्षूर कोई भी हो यह जो जोतिश के अकॉर्डिंग बता रहे हैं मेरे मित्र आनंद वो यह कह रहा है कि कॉंग्रेस पाटिया का जीती है तो सच्छीन पाइलेट कहीना की मुख्यमंतरी बन सकते हैं लेकिन आनंद अजमेर में जदी हम विदान सवा करें तो मैं सबसे पहले यह जो चित में लिखावा है अजमेर दश्चनु अजमेर उत्तर की सीट पर हम बात कर लेते हैं तो यहां पर अजमेर उत्तर के उपर इस्तती आपको कहते है कि कॉंग्रेस पाटी जीत कर आ रही है या भाधियन्ता पाटी यहां पर आ रही है कर रहा था और जिस समय यह इनका जुपिडर भी खराब इस्तती में चल रहा है और इनकी साड़े साथी चल रही है समापती की हो रहा है शनी शनी की तो मुझे नहीं लगता है कि तीसरी बार के बाद चौथी बार चुन कर आईए अच्छा और अगर आपके जोतिश कर अग अगर आपके घर सिंग राणाऊ था आ सकते हैं अज मेर अच्छा अज मेर द शनी बन रहा है उनके चांसिस बंड है अज मेर दशिन की अगर आप करें तो हम बात करें तो हैम बाटी और अनिटा बश्य बादी दोनों में से आपकिसको देख नहीं बट आपकर रहा है जहां कि हमन्द बाटी को भी मतलब की तीन या चार प्लेनेट अभी उनके खराब चलने है तो उनका जीत के आना मुझे तो बहुत मुश्किल लग रहा है क्योंकि हो सकता उनको बीतरी शत्रोग के साथ साथ एक ग्रह है जो यह के सकते हैं कि गुपतु शत्रोग के बारे में बताता क्योंकि मैं पहले उनकी कुंड़ी देख चुका हूँ तो उनकी इस्तती बिल्कुल तटस्त है वो निकल सकती है यानि कि वापस से वो इस वापस से आ सकती है यही बात अगर हम दूसरी इस परची में हम बात करें केकडी की सीट पर आकराम आते हैं तो रगु शर्मा अगरेश से हैं और आजेंदर विनाय का भार्ती अंता पार्टी से हैं यहां पर के स्तति बंती नतरा इंके जलम काने इन शुक्र की स्तती भी अच्छी है और अभी प्रेजेंट में शुक्र ने जब चुनाव उजीता रा है तब इनके शूनाव जीता बोग सावगा तो ल तो इनका जीतना बिल्कुल लगबगते है एक जोतिशी गंड़ना से और राजनेति गंड़ना से पुश्कार की सीट पर हम आते हैं इसमें नसीम अक्तर कांगरेट से हैं और सुरेज सिंह रावत भारतिय अन्ता पाटी से यहां पर कैस्तती बनती भी नजरा लिए जहां तक मुझे लगता है सुरेज सिंह रावत निकल जाएंगे और क्योंकि नसीम अक्तर के मेरे इसाब से ब्रस्पती और सेटन दोनों ही खराब सलने है वर्तमान इस्तती में और इस कारण उनका जीत पाना मुमकिन नहीं है इसका मतलब राजनेतिक नुक्सान बहुत जाता है और मतलब उनकी 12,000 बहुत ज्यादा डेमेज है भी सो कि मानसिक चिन्ताओं से घरना हो सकता है उनको कुछ बीमारी लग जाए आने वाले समय में तो उनका समय अभी बिल्कुल खराब है आने वाले डेड साल तक तो लग बंग मैंने उनकी भी कुंडी देखी है तो अनले नसीरबाद सीट के एदियम बात करें तो रामनारेंड गुजर कॉंग्रेस पाटी से हैं और रामसुरूब लांबा पार्तिंता पाटी से हैं यहां पल कैस्थती आपको नदरा रही है आपके जोतिश के मुताबिक जोतिश में धोरा गोचड नाम की चीज होती है मतलब बह पती वापस जाकर वापस आएगा और उनको इस चीज की अवस्ता का फाइदा मिलेगा जानि की दोरा गोचर उनके लिए लाब दायत है लाब दायत है इसलिए उनकी कुंडली में उनको दूबारा चुनकर आने का दूसरी बार मुका मिलेगा ब्यावर की सीट पर हम आते है जाएगा ब्यावर विदान सभा के अंदर पारस्मल जेन है कॉंग्रेंस पाटी से चुनाव लड़ा है और शंकर सिंगरावत बरतलता पाटी से में है यहां कैसा की आप देखता है प्यावर में इस्तथी पारस्मल जेन की पूरी श्यवर में हैं और उनके व Corinließen proven का शुक्र अच्छा चलता आदमी कई बार जीतने के बाद एंखारी हो जाता है तो हो सकता उससे आने वाले समय में मित्रों से मनमोटा हो जाए लेकिन यह जीतेंगे ज़रूर यानि कि शुक्र पारस्मल जैन के लिए पाय देमन रहने वाला उनको उपर तक लेके जाने वाला मसूदा सीट के बात करते हैं तो राकेश पारिक कॉंग्रेश से रहें और सुचीर को पराड़ा भाज़ेंता पार्टी से यहां मसूदा के अंदर इस्तती क्या कह रही है अब आप इसमें देखें कि रगु शर्मा और राथेश पारिक दोनों के जंद्रमा की राशी है पहली चीज़ और यह ए कि इन दोनों की विस्तु तेट्र इस यह है कि दोनों ब्रह्मन मोंस प्रस्पती और स्थिती बहुत अची है यह यारे कि बान सकते हैं कि राकेश पारिक कि जीते गे और अगर झीते हैं और कंग्रिस पार्टी कि सरकार बनती है तो हुई का मंतरी मंदल में बैटना तह है यह एक नई बात है आत्रू दान सब्सक्राइब जो अभी मेरे साथ ही आनंद बता रहे हैं कि राकेश फारी अगर कंग्रीज़ पार्टी सरकार बंती हो राकेश फारी गीटते हैं तो इनका मंतरी मंदल में बैठना तह है किषंगर कुम्बराशी है और मैं उनसे व्यक्तिकत परिचित भी हूँ और उनके जीत का अधार सबसे अधा मजबूत है इनका जन्मकालीन सेटन और बुद्ध बहुत परी स्रोंग इस्ततीम है ये मतलब कि हम ये कह सकते हैं कि इस बार ये जीत कर जाएंगे और इनोंने जिस अधार प इनकी उदारवादी चभी है और इस हिसाब से ये मुझे लगता है इनका प्रस्पति और बुद्ध और सेटन ये तीनों बहुत अच्छी इस्ततीम है तो ये इनको जिता कर ले जाने के लिए सक्षम है और ये पैली सीट होगी जिस पर निर्दलिय निकलेगा अजमेर आठ इनके तीन गिरे जो आप बता रहे हैं पॉजिटिव में हैं वहीं को जीत कि और ले जारे है पिल्कुल ये पूरा जोतिश ये आकड़ा है अजमेर की अगर हम आटों सीटों की बात करें तो इसमें से एक सीट आपने मसूला की जो है वहां से आपने राकेश भारी को कहा कि मंत्री मंदल में चला जाता है मली कॉंटिक मांठीक जैसा हमारा अखलान अभी तक lyrics के मुता रहे हैं अगर ये सही रहता है तो इन आठों विदानशवा से मंदल में जाने वाले कौन-कौन से लोग होंगे आक के मुताभिक, जिनके जोतिश के अगर्टिग आपको लगरा क सबसे पहले तो राकेश पारिक और दूसरे सुरेस्टा क्योंकि मुझे नहीं लगता कि बहुमत भारते जन्ता पारिटी या कॉंग्रेस दोनों को पून मिल पाएगा और जहां तक है कि भारते जन्ता पारिटी को असी पिच्छे सीटों तक संतुष रहना पड़ सकता और एक समर्तन की आउशकता पड़ेगी और ऐसे में जो आएंगे वो मंत्री मंदल में जाएंगे ये एक साइकलोजी कल एनालेसिस है और हम इसमें कह सकते हैं कि सुरेश ठांक अगर समर्तन उन्होंने पहले भी का है कि मैं उसको समर्तन करूंगा जिसकी सरकार होगी तो जाइड सी लिए पर निन सेटन बड़े सोंग इस्तती में क्योंकि इनको जाती वक्ती सब कुछ पिल ला है अपने रगव शर्मा को भी जीत वा बताया पारस्मा जैन को भी आप बता रहे हैं मैंदर सिंग रलावता को ये बतारे हैं क्या इनकी कोई जगे नहीं मंत्री मंदल में इनक अगर जगे मिल सकती है तो वह अगले साल दिसममर में एक साल को मैं नहीं को विश्ड़ करना पढ़ेगा जानता क्यों कि इनका जो ब्रस्पती जो है वह भी ने जगा बनाबने या हो सकता किसी चीज का ऐसास कराता है एसास ही कराता है कि मैं भी आपको कुछ कह दू किश को बड बातवाली तो यह कया है कि जीतने के बाद जैसे मैंने आपको काई कि अगर जीतने के बाद ढाजा जैसे पारसमल जेन की बात करें, इनका पुरस्था टे OR् से छल्ड़ा था तो ऐसे रगुशार्मा और में कम से कम 14 महीने का फरक पड़ता है तो सकता अभी से 14 महीने का फरक पड़ता है यह थे हमारे साथ आनेज शर्मा जुनों ने यह बताया कि आपको विदान सवा में जोतिश के मुताबिक कैस्ति रहने वाली है और प्रिदेश में अगर सरकार कांग्रेस या पवार्तिय जिसकी बनती है तो मुख्य मंत्री पत के अपर किसके बैठने के आसाथ लग रहे हैं जोतिश के मुताबिक खैर 11 दिसम्बर को हम सुबह से ही 7 बजे से आपको मद्दान की तमाम जानकारी देने की पूरी कोशिश करेंगे जिसके लिए आप mptvindia.com पर विजिट कर सकते हैं और साथ ही हम कोशिश करेंगे कि पूरे दिन आपको mtv इंडिया के स्टूडियो से लाइफ प्रसारान के जरीए आपको बता पाएं कि आखिर पूरे राजिस्थान में किस विदान्सवा में क्या इस्तती है झाल झाल झाल